अच्छा फ्रेंड्स, ये बताइए किस किस के बच्चे मैगी खाने के लिए ज़िद करते हैं? जी हाँ दोस्तों, हमारे बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा मैगी खाने के लिए ज़िद करते हैं और भाई मैगी हेल्दी नहीं होती है, तो हमें हेल्दी बनाने के लिए आज मैं आपके लिए एकदम नई रेसिपी लेकर आई हूँ मैगी की। चलिए दोस्तों, देरी ना करके फटाफट से ये हेल्दी मैगी बनाने की टिप बताऊँगी। तो चलिए दोस्तों, देरी ना करके फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So दोस्तों, बनाते हैं आज एकदम हेल्दी मैगी की recipe. So friends, healthy Maggi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कुकर में पानी डाल दिया था, फ्लेम ऑन कर दिया है। अब यहाँ पे मैंने आधी किलो मैगी ले ली थी। मैगी हमारी खुली हुई वाली है और पूरी मैंने आधी किलो इसमें मैगी डाल दिया। अब इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। इतनी ये बॉईल हो रही है, इतनी हम अपने कर लेते हैं सब्जी की तैयारी। तो फ्रेंड्स, बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं, इस बहाने से मैगी में डालोगे ना सब्जियाँ तो वो अच्छे से खा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज कट कर ली है, दो मैंने शिमला मिर्च कट कर लिया है और यहाँ पे दो मैंने टमाटर कट कर लिए हैं और मैंने maggi masala भी ले लिया है। सो फ्रेंड्स, सारी सब्जी हमने कट करके तैयार कर ली है। अगर आपके पास और भी सब्जी हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो चलिए गाइज़, अब ये हमारी अच्छे से कट चुके हैं, तो हम चेक कर लेते हैं अपनी मैगी को। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी मैगी बहुत ही अच्छे से बॉईल हो चुकी है, तो हम एक छलनी में इसको छान लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने एक छलनी में इसको छान लिया है, इसका अच्छे से पानी निकाल दिया है सारा। अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे। उसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पर कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल दिया, इसको अच्छे से गर्म कर लिया है तेल को। अब यहाँ पे हम डाल देंगे प्याज, और प्याज डालने के बाद गाइस इसको ना अच्छे से पहले फ्राई कर लेंगे प्याज को। तो चलिए दोस्तों, मैं इसको अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ इसी तरीके से। आप देख सकते हैं अच्छे से मैं मिला रही हूँ। तो फ्रेंड्स, प्याज हमारी बहुत ही अच्छे से भुन चुकी है। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पर डाल देंगे शिमला मिर्च, और शिमला मिर्च को भी अच्छे से इसके साथ भून लेंगे। तो गाइज़, इससे ना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनती है, तो आप अपने बच्चों को इसी तरीके से बनाकर खिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, शिमला मिर्च भी हमारी बहुत ही अच्छे से भुन चुकी है, आप देख सकते हैं। अब इसी बीच में हम डाल देंगे यहाँ टमाटर, और टमाटर डालने के बाद इसको ना अच्छे से भून लेंगे शिमला मिर्च और प्याज के साथ। सो फ्रेंड्स, टमाटर भी अच्छे से इसमें फ्राई हो रहे हैं। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने हरी मटर ले ली थी थोड़ी सी, और इसको ना अच्छे से वॉश करके और इसमें डाल दिए। मटर का भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है मैगी में। अब स्वाद अनुसार डाल देंगे नमक। नमक से क्या होगा, जो हमारी मटर ना अच्छे से गल जाएगी। इसी बीच में हम क्या करेंगे, अच्छे से पहले इसको मिक्स कर देंगे और जो maggi masala होता है ना, maggi masala डाल देंगे। तो सारा ही पूरा एक पैकेट में डाल दूँगी maggi masala, और डालने के बाद ना इसको अच्छे से हम मिला लेंगे सारी सब्जियों के साथ, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, maggi masala भी अच्छे से मिल चुका है। अब यहाँ पे हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी आधी चम्मच, और थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच डाल देंगे हम हल्दी पाउडर। इससे कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा मैगी में। तो इसको अच्छे से हम मिला लेंगे और इसको ना हम अच्छे से भुनने देंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं इसको अच्छे से भुनने देती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा मसाला भुन के तैयार हो चुका है सब्जियों के साथ, आप देख सकते हैं। तो इसी बीच में आप क्या करेंगे, जो हमने मैगी उबाली थी ना, वो मैगी हम इसमें डाल देंगे, और डालने के बाद ना इसको अच्छे से हम मिला लेंगे मसाले में, मसाले और सब्जियों में इसी तरीके से, जैसे मैं मिला रही हूँ आपको इसी तरीके से मिला लेना है। तो फ्रेंड्स इसको आराम से मिलाना ताकि सारी मैगी में अच्छे से सब्जियाँ और मसाले अच्छे से मिल जाएँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सारे सब्ज़ी और मसाले मिल चुके हैं मैगी में। ये देखिए दोस्तों, अब एक चम्मच हमने देसी घी डाल दिया। डालने के बाद इसको ना अच्छे से हम मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स बच्चे वैसे घी खाते नहीं हैं, अगर मैगी में डाल दो ना तो वो अच्छे से खा लेते हैं और टेस्ट भी बढ़ जाता है मैगी में और बहुत ही अच्छी बन जाती है, बहुत ही हेल्दी भी बनती है। तो चलिए दोस्तों मैगी बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। तो हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और गैस पे से हम इसको उतार लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से हमारी और हेल्दी मैगी बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से हम अब इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। सो फ्रेंड्स ये देखिए गर्मा गर्म हमारी मैगी बनकर तैयार हो चुकी है, बहुत ही हेल्दी बनाई है हमने। तो बच्चों को आप जब भी बनाओ ना तो आप इसी तरीके से बनाकर खिला सकते हैं, तो ये नुकसान नहीं करेगी। वरना अगर यूँ ही बना के देंगे ना आप तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान करती है। भाई सब्जी से भरपूर डालिए इसमें और घी डाल के बनाएंगे ना तो बहुत ही परफेक्ट तरीके से भी बनती है, स्वाद भी आता है और बहुत ही हेल्दी भी बनती है। तो गाइज़ एक बार ट्राई करना। अच्छा बच्चे तो बच्चे, ये बड़े भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। भाई मैं भी इस तरीके से बनाकर खाती हूँ, बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप इसको ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं या फिर शाम के स्नैक्स में भी आप बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है वही चाय के साथ। तो आप ज़रूर ट्राई करना। तो गाइज़ आप इस तरीके से अपने घर में अपने बच्चों को बनाकर खिला सकते हैं, बड़ों को भी खिला सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। सो गाइज़ आज की हमारी ये maggi ki recipe आपको कैसी लगी, बिल्कुल हेल्दी बनाई है तो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और भाई भर भर के लाइक कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना कि हमारी ये हेल्दी maggi ki recipe आपको कैसी लगी। और गाइस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और बच्चों को खिला सकें और इन्जॉय कर सकें। सो गाइस फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. बड़े हों तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.